राज्यसभा सांसद और बीजेपी के वरिष्ठ नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया के ग्वालियर चंबल अंचल के दौरे से पहले सियासी सरगर्मियाँ तेज हो गई हैं। बीजेपी जहाँ सिंधिया के दौरे को लेकर उत्साहित है तो वहीं कांग्रेसी खेमे में बेचैनी देखने को मिल रही है। दौरे को ऐतिहासिक बनाने के लिए सिंधिया समर्थकों ने कमर कस ली है। बीजेपी का दावा है कि महाराज के दौरे के वक्त दूसरी पार्टियों के करीब दस हजार कार्यकर्ता बीजेपी में शामिल होंगे।
छह महीने बाद चंबल में गूंजेगी महाराज की हुंकार। बीजेपी दौरे को ऐतिहासिक बनाने को तैयार। बीजेपी ने की कांग्रेस को झटका देने की तैयारी। क्या सेंधमारी से निकलेगी बीजेपी की जीत की राह? प्रदेश की 27 सीटों पर होने वाले उपचुनाव के लिए बीजेपी और ज्योतिरादित्य सिंधिया ने तैयारियाँ तेज कर दी हैं। सिंधिया और CM_ShivrajSinghChouhan ग्वालियर चंबल अंचल में सियासी कदमताल करके पार्टी कार्यकर्ताओं में जोश भरेंगे। चंबल में होने वाले चुनावी शंखनाद में ज्योतिरादित्य सिंधिया, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा, केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा शामिल होंगे। सभी दिग्गज 22 अगस्त से 24 अगस्त तक क्षेत्र में डेरा डालेंगे। इस दौरान दूसरी पार्टियों के करीब दस हजार कार्यकर्ता बीजेपी में शामिल होंगे, ऐसा बीजेपी का दावा है। बीजेपी का दावा यह भी है कि ग्वालियर चंबल अंचल की 34 विधानसभा सीटों के कांग्रेस कार्यकर्ता बीजेपी की सदस्यता ग्रहण करेंगे। बीजेपी का कहना है कि जैसे ही इतनी संख्या में कांग्रेस के लोग बीजेपी ज्वाइन करेंगे, वैसे ही बीजेपी की जीत की राह तैयार हो जाएगी। ग्वालियर चंबल में शायद ये पहला मौका होगा जब सियासत के दिग्गज एक मंच से कांग्रेस की घेराबंदी करेंगे।
ग्वालियर चंबल संभाग की चौंतीस विधानसभाओं का, जिसमें से एक गुना जिला पहले भोपाल में सदस्यता ले चुका है, बाकी सारी की सारी विधानसभाओं के कांग्रेस के वो कार्यकर्ता जिन्होंने बीस बीस पच्चीस पच्चीस तीस तीस साल कांग्रेस में रह के काम किया है, वो आज सिंधिया जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता लेंगे। और इस ग्वालियर चंबल संभाग की सारी सीटों का जो चुनाव होने वाला है, सोलह सीटें हैं ग्वालियर चंबल संभाग की, ये सारी की सारी सीटें भारतीय जनता पार्टी चुनाव में विजयी होगी, क्योंकि विकास भी है, माननीय मुख्यमंत्री जी का अपना जो व्यक्तित्व है और सिंधिया जी की जो, सिंधिया जी के प्रति जो आस्था है लोगों में, वो दोनों का एक मिलन होगा बाईस, तेईस और चौबीस तारीख में ग्वालियर में।
बीजेपी के दावों ने फिलहाल कांग्रेस की परेशानी बढ़ा दी है। सिंधिया का दौरा कांग्रेस के लिए अग्नि परीक्षा से कम नहीं है। इन सब में भी कांग्रेस सिंधिया और CM_Shivraj के दौरे और सदस्यता अभियान को लेकर सवाल उठा रही है। कांग्रेस का कहना है कि ग्वालियर चंबल अंचल में कोरोना कोहराम मचाए हुए हैं, ऐसे में बीजेपी नेताओं का आना खतरे से खाली नहीं। वहीं कांग्रेस का कहना है कि सिंधिया के दौरे से उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। बीजेपी के सदस्यता अभियान पर तंज कसते हुए कांग्रेस का कहना है कि बीजेपी विश्व की सबसे बड़ी पार्टी होने का दावा करती है। बीजेपी ने मिस्ड कॉल के जरिए भी सदस्यता अभियान चलाया था, लेकिन चुनाव में उसकी हवा निकल गई थी। सिंधिया पर हमला बोलते हुए कांग्रेस ने कहा कि जो खुद अपनी सीट नहीं बचा पाए वो क्या दस हजार लोगों को बीजेपी ज्वाइन कराएँगे।
जहाँ तक कहा जा रहा है कि दस हजार लोगों को वे कांग्रेसियों को भाजपा में ज्वाइन कराएँगे। तो ये उसी पार्टी के लोग हैं जो अपने आप को विश्व की सबसे बड़ी पार्टी कहती, मिस कॉल के नाम पर इतने मेंबर बनाए थे और मिस कॉल के नाम पर जितने मेंबर बनाए उसमें मैं पूरे देश की बात नहीं करूंगा, उसमें राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश, वो मिस कॉल के कार्यकर्ताओं ने ही भाजपा को डुबो दिया था, वहाँ हमारी सरकारें बनी हैं। और यदि दस हजार लोग सिंधिया जी कथित तौर पर कांग्रेस से भाजपा में ज्वाइन करवा लेंगे तो वो खुद गुना गुना में क्यों नहीं जीत गए? दस हजार लोग उनके साथ थे तो।
Jyotiraditya Scindia का दौरा उनके और बीजेपी के लिए बेहद खास है। बीजेपी एक तरफ बड़े स्तर पर सदस्यता अभियान चलाएगी, वहीं दूसरी तरफ मंच पर सिंधिया, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा, केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा जैसे कद्दावर नेता एक साथ एक मंच पर आकर एकजुटता का संदेश भी देंगे। बीजेपी इस शक्ति प्रदर्शन के जरिए कांग्रेस को अपनी ताकत का एहसास कराना चाहती है, वहीं कांग्रेस ने अभी तक अपने पत्ते नहीं खोले हैं। रणनीतिक लड़ाई में फिलहाल बीजेपी आगे नजर आ रही है, वहीं कांग्रेस साइलेंट तैयारियों में जुटी है। प्रहलाद सेन, bansal news, ग्वालियर।